जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel dream job with Ankit. दोस्तों यहाँ पे फाइनली vacancy आ चुकी है, आप देख सकते हैं यूपी पुलिस की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। वीडियो में आपको डिटेल में हम बताएंगे क्या क्वालिफिकेशन है, कौन अप्लाई इससे अप्लाई कर सकता है, क्या हाइट होनी चाहिए, क्या एज होना चाहिए, सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हैं dream job with ankit. तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ऑफिशियल साइट पे आएंगे, इसकी ऑफिशियल साइट है U P P B P B dot U B dot in. यहाँ पे आएंगे, देखिए एक नोटिफिकेशन ये चल रहा है सीधी भर्ती के संबंध में विज्ञप्ति। इस पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं एक नई नोटिफिकेशन यहाँ पे हमें डाउनलोड करने को मिल जाता है। देखिए ओपन भी हो गया है और ये नोटिस देख रहे हैं आज की डेट में अपलोड किया गया है और आज की डेट है 23 दिसंबर 2023। यहाँ पे देख सकते हैं ये नोटिस अपलोड किया गया है ऑफिशियल साइट पे। सबसे पहले आपको दिखाते हैं vacancy कितनी है, उसके बाद हम डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे देखिए साठ हज़ार दो सौ चौवालीस वैकेंसियाँ दी गई हैं। थोड़ा सा जूम करते हैं, ये देखिए साठ हज़ार दो सौ चौवालीस vacancy यहाँ पे दी गई हैं, जिसमें से ये है हमारी जनरल की, उसके बाद ई डब्ल्यू एस की दी गई है। जनरल में है चौबीस हज़ार एक सौ दो, ई डब्ल्यू एस में साठ हज़ार सॉरी छः हज़ार चौबीस, उसके बाद ओ बी सी इसमें है सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ vacancy, उसके बाद एस सी है, एस सी में बारह हज़ार छः सौ पचास और फिर है एस टी, एस टी में बारह सौ चार vacancy है। टोटल vacancy यहाँ पे हम देखते हैं तो आ, टोटल कितनी हो रही है, साठ हज़ार दो सौ चौवालीस vacancy. ठीक, अब देखते हैं कि फॉर्म कब से चालू होगा। तो यहाँ पे देखिए ऑनलाइन शुल्क प्रारंभ होने की, यानी जमा फॉर्म शुरू करने की और शुल्क जमा करने की तिथि है 27 दिसंबर online form आवेदन करने की। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि क्या है 16 जनवरी 2024 तक, यानी आपको लगभग 18 से 20 दिन का समय दिया जाएगा। उसके बाद शुल्क समायोजन आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि, आप दो दिन के अंदर अंदर संशोधन भी कर सकते हैं, तो 18 जनवरी तक आप इसके फॉर्म को संशोधन भी कर सकते हैं। अब बात करें शुल्क की, तो शुल्क यहाँ पे चार सौ रुपये फॉर्म का लिया जाएगा, सभी से लिया जाता है, इसमें कैटेगरी के कोई यहाँ पे वो नहीं मेंशन किया गया है। अब बात करते हैं अर्हता की, तो ये भारत का नागरिक होना चाहिए, तो सभी के पास ही रहेगा, तो इसमें कुछ नई बात नहीं है। और नीचे आते हैं, अब बात करते हैं शैक्षिक अर्हता की, यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। ठीक, तो क्वालिफिकेशन यहाँ पे देखिए भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड, किसी भी बोर्ड से दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण हो या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष कोई अर्हता हो, यानी आपके पास टेन प्लस टू होना चाहिए, इंटरमीडिएट आप पास होने जरूरी है। ठीक, उसके बाद आवेदन करते समय अभ्यर्थी को अपेक्षित शैक्षिक अर्हता अवश्य धारित करनी चाहिए, यानी आवेदन जब आप करते रहें उस समय आपको पास होना जरूरी है। अपीयर्ड कैंडिडेट पात्र नहीं माने जाएंगे। ठीक, उसके बाद यहाँ पे कुछ अधिमानी अर्हता दी गई है कि यदि आप ये रहेगा तो आपको प्राथमिकता दी जाएगी। जैसे कि यहाँ पे अगर आपके पास ओ लेवल है, जो कि कंप्यूटर का कोर्स होता है, अगर आपने ओ लेवल किया हुआ है तो आपको प्राथमिकता दी जाएगी, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक आपने कोई सेवा दी हो या फिर आपके पास एनसीसी का बी सर्टिफिकेट हो तो भी आपको प्राथमिकता दी जाएगी। अब बात करते हैं आयु की। तो आयु की देखिए यहाँ पे मिनिमम अठारह साल है, मैक्सिमम बाईस साल है, ठीक। और पुरुष अभ्यर्थी जो हैं वो एक जुलाई 2003 से एक जुलाई 2005 के, सॉरी यहाँ पे तीन नहीं है तेईस है, यानी एक जुलाई 2023 से उनका काउंट किया जाएगा। एक जुलाई 2023 को वो या तो 18 साल हो रहे हों या तो मैक्सिमम 22 साल हो रहे हों। और जो एज है वो लाइज होना चाहिए 2 जुलाई 2001 से लेकर के 1 जुलाई 2005। इसके कहने का मतलब ये है कि इससे पहले का नहीं होना चाहिए और इसके बाद का नहीं होना चाहिए, तो इसी दोनों के बीच में लाइज होना चाहिए। ये पुरुष कैंडिडेट के लिए है। उसी तरह से महिला के लिए यहाँ पे क्या दिया गया है, 2 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानबे। महिला को यहाँ पे देखिए 25 साल तक लिया जा रहा है, आप देख सकते हैं। पुरुष के लिए यहाँ पे 22 साल ही है। तो 2 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानबे से पहले का ना हो और 1 जुलाई 2005 के बाद का ना हो, ये महिला के केस में है। उसके बाद यदि आप ओबीसी, एससी और एसटी कैटेगरी के हैं तो आपको आयु में छूट भी दी जाएगी, ठीक। जिस जो नियम है छूट का, फिर वो आपको छूट एज रिलैक्सेशन के लिए जब फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पे आपको दिया जाएगा। अब बात करते हैं लिखित परीक्षा की। तो लिखित परीक्षा कैसे होगी? ऐसे अभ्यर्थी जिनके आवेदन पत्र प्रथम दृष्टया सही पाए जाए, यानी उनको वेरिफिकेशन सही से अगर हो जाता है उनका फॉर्म का, तो देखिए दिखा रहा है ऑफलाइन लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी, ठीक। ऑफलाइन एग्जाम होगा, ऑनलाइन नहीं होगा। इस बार बोला जा रहा था कि ऑनलाइन होगा। लिखित परीक्षा में क्या होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन हो जाएंगे। इसमें से 300 अंकों की आपकी परीक्षा होगी और टोटल टाइम आपको 2 घंटे का दिया जाएगा, ठीक। लिखित परीक्षा में क्या क्या होगा यहाँ पे दिखा रहा है, निम्नलिखित 4 विषय होंगे: सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता यानी रीजनिंग और मैथमेटिकल, यानी मैथमेटिकल रीजनिंग इसको समझ लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मानसिक अभिरुचि या रीजनिंग, बुद्धि लब्धि एवं तार्किक क्षमता, ये मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, उसके बाद जीएस हो गया और आपका हिंदी हो गया। अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा में गलत उत्तर देने के लिए ऋणात्मक अंक प्रदान की जाएंगे, नेगेटिव मार्किंग रहेगी। लिखित परीक्षा में कुल डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, तीन सौ अंक होंगे, डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, यानी एक प्रश्न आपका दो नंबर का होगा। नेगेटिव मार्किंग आपकी क्या रहेगी, पॉइंट फाइव, यानी एक बटे चार की नेगेटिव मार्किंग आपकी रहने वाली है। और परीक्षा आपकी ओ एम आर आधारित होगी, तो ऑफलाइन में तो ओ एम आर आधारित होगी ही।
और ये यहाँ पे बोला जा रहा है यदि एक से अधिक पालियों में परीक्षा आपकी होती है तो फिर नॉर्मलाइजेशन लगाया जा सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं शारीरिक मानक परीक्षण यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। तो यहाँ पे जो पुरुष अभ्यर्थी हैं उनके लिए यहाँ पे हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। यहाँ पे देखिए जनरल, ठीक, ओबीसी और एससी सभी के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए कम से कम, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी के लिए 160 सेंटीमीटर यानी एसटी के लिए है, सॉरी यहाँ पे अनुसूचित जनजाति है, ध्यान देना, अनुसूचित जनजाति यानी एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर है, इनको 8 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पे सीना में क्या है, सीना में जनरल, ओबीसी और एससी अभ्यर्थियों के लिए उन्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए और फुलाए और फुला के चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। एसटी के लिए यहाँ पे छूट दी जाती है, उनके सत्तर सेंटीमीटर से लेकर बयासी सेंटीमीटर तक होना चाहिए, ठीक। और न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर का आपके सीना में फुलाव अनिवार्य है, ठीक। उसके बाद महिला के लिए देखते हैं क्या है। महिला के लिए यहाँ पे एक सौ बावन सेंटीमीटर है जनरल, ओबीसी और एससी अभ्यर्थियों के लिए, और वहीं पे एसटी महिला है उनके लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर उनकी हाइट है, तो वो उसे अप्लाई कर सकती हैं फॉर्म। अब बात करते हैं यहाँ पे वजन की, तो महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम चालीस किलोग्राम का वजन मांगा गया है। अब बात करते हैं शारीरिक दक्षता परीक्षण यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। तो यहाँ पे देखिए दिखा रहा है शारीरिक मानक परीक्षण में सफल पाया कि जो भी अभ्यर्थी फिजिकल टेस्ट में पास होते हैं उनकी हाइट सही से रहती है, उनकी फिर आगे भेजा जाएगा। क्या है, पुरुष अभ्यर्थी के लिए चार दशमलव आठ किलोमीटर यानी पुरुष अभ्यर्थी जो होंगे उनको चार दशमलव आठ किलोमीटर, इसी को तीन मील बोला जाता है, एक मील में एक दशमलव छः किलोमीटर होता है, तो तीन मील उनको दौड़ना होगा पच्चीस मिनट के अंदर। और महिला अभ्यर्थी को कितना है, उसी का जस्ट आधा है, दो दशमलव चार किलोमीटर, इनको दौड़ना होगा चौदह मिनट के अंदर। और जो दौड़ नहीं पाएगा वो इसके पात्र नहीं होंगे। तो समझ लीजिए एक बार फिर से 4.8 किलोमीटर आपको दौड़ना है, यानी लगभग पाँच किलोमीटर आपको 25 मिनट में, और महिलाओं को लगभग ढाई किलोमीटर 14 मिनट के अंदर दौड़ना है। अब बात करते हैं यहाँ पे चयन एवं अंतिम योग्यता सूची कैसे तैयार की जाएगी, फाइनल मेरिट। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों में से बोर्ड लिखित परीक्षा में प्रत्येक अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त अंकों के क्रम के अनुसार प्रत्येक श्रेणी के अभ्यर्थी की एक चयन सूची आरक्षित नीति को दृष्टिगत रखते हुए तैयार करेगा और इसे विभागाध्यक्ष को अग्रिम कार्रवाई हेतु प्रेषित करेगा तथा इसे बोर्ड की वेबसाइट पर भी निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार प्रदर्शित किया जाएगा। और यहाँ पे दे रहा है बोर्ड द्वारा कोई भी प्रतीक्षा सूची तैयार नहीं की जाएगी, यानी कि आपको यहाँ पे वेटिंग लिस्ट नहीं मिलती है, ठीक। और अगर दो अभ्यर्थी समान अंक पाते हैं तो उसमें से जिसके पास अधिमानी अर्हता रहेगी उसको प्राथमिकता दी जाएगी। और दोस्तों जो जो रिजर्वेशन मिलेगा, आरक्षण आपको उत्तर प्रदेश के मूल निवासी होगा उसी को दिया जाएगा, इसके अलावा दूसरे को नहीं दिया जाएगा। दूसरे राज्य से कैंडिडेट आएगा तो उसको जनरल कैटेगरी में फाइट करना होगा। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे एज रिलैक्सेशन की। तो देखिए यहाँ पे अनुसूचित जाति के लिए यहाँ पे अधिकतम आयु में छूट है पाँच वर्ष, ठीक। और उसके बाद फिर अनुसूचित जनजाति के लिए इस पर भी पाँच वर्ष है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे भी पाँच वर्ष दिया जा रहा है। ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पे कोई भी छूट नहीं दी गई है। अब दोस्तों बात करते हैं कि online form कैसे होगा, फॉर्म का प्रोसेस। तो देखिए दिखा रहा है यहाँ पे फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना है और आपको वेरिफिकेशन जो आपके शैक्षिक अभिलेखों का डिजी लॉकर के माध्यम से होगा। फोटो साइन कैसे अपलोड करना है उस पर हम अलग से जब वीडियो फॉर्म आएगा तब हम बना के आपको दिखाएंगे, ठीक है। उस पर तो कुछ नया बात करने की ज़रूरत नहीं है अभी। तो नीचे आते हैं, फ़ोटो तो आप नया खिंचवा के रख लीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे दिया है कि छः महीने के भीतर का फ़ोटो नहीं लिया जाएगा, तो आप फ़ोटो नया कोई खिंचवा लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए दिखा रहा है कि कोई भी कैंडिडेट अगर वो नौकरी कर रहा है तो उसमें वर्दी नहीं होनी चाहिए फ़ोटो में, ठीक है। आपको सिंपल फ़ोटो अपलोड करना है। अब दोस्तों यहाँ पे लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम दिया है, टोटल टॉपिक वाइज यहाँ पे सिलेबस दिया गया है, कौन कौन से टॉपिक से आएगा इस पर हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा होगा। अब हम बात करेंगे इसके बाद अलग से सिलेबस की बात करेंगे डिटेल में, ठीक। बस यहीं तक है, इसमें कुछ खास अब आगे नहीं दिया गया है, ठीक। तो आप देखिए यहाँ पे अब बात करते हैं जाति प्रमाण पत्र और निवास की, ठीक। तो ये दोनों आप नया बनवा लीजिएगा, क्योंकि जब भी मांगा जाता है वो एक अप्रैल के बाद का मांगा जाता है, ठीक, एक अप्रैल के बाद का। तो इसे आप अब बनवा लीजिए, चार से पाँच दिन लगता है, बन जाता है, ठीक। हमने वीडियो बनाए हुए हैं कैसे बनाया जाता है, अगर खुद से भी आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं आज़ाद निवास, कोई दिक्कत नहीं है। आसानी से आपको मात्र पंद्रह रुपये में आपका आज़ाद दोनों बन, दोनों नहीं, एक पंद्रह में आज़ाद बनेगा, पंद्रह में निवास बनेगा, तीस रुपये में आपका दोनों बन जाएगा, ठीक। बाकी आपको जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आपको चैनल के माध्यम से बिल्कुल मदद मिलेगी, आपको फॉर्म भरने से लेकर फाइनल पूरा फॉर्म सबमिट करने के, उसके बाद आपकी एग्जाम की तैयारी भी कराई जाएगी, क्योंकि हमारे यहाँ कोचिंग रन करते हैं हम, तो आपको हम जानकारी के साथ साथ आपको तैयारी भी हम कराएंगे, ठीक। तो मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कुछ भी हम अपलोड करें कोई वीडियो तो आपको नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। तो मिलते हैं हम आपको सत्ताईस तारीख को, चूँकि सत्ताईस तारीख को ही फॉर्म चालू होगा, तो हम फॉर्म आपको पूरा फॉर्म भर के दिखाएंगे लाइव आपको। तो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।